वो चार सिस्टम जो हैं जिसमें std होता है, एनपीटी टेस्ट है, पीडीएस करवा लेते हैं, लेबोरेटरिकल टेस्ट होते हैं। ये चार डिफरेंट किस्म की मोडालिटीज़ हैं जिनको हम यूज़ करके मर्दाना जिनसी अमराज को डायग्नोज करते हैं। Doctor Mujahid Farooq, your sextherapist at Men's Care Clinic. आज का टॉपिक उन लोगों के लिए है जिन लोगों का कंसर्न होता है कि उनके इलाज पर या उनकी तशख़ीस पर क्या अखराजात आ जाएंगे। इस मौजू पर बात करने से पहले हमें कुछ चीज़ें समझने की ज़रूरत है। देखें, ये तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि जब भी हम आ, कभी हॉस्पिटल या क्लिनिक के बारे में सुनते हैं या सोचते हैं तो पहली चीज़ हमारे जहन में आ, हमारे मेडिकल एक्सपेंसेस आते हैं। और ऑफ़ कोर्स आज के जो मुआशी हालात हैं उसके ज़ेर असर हर बंदा जो है वो इस चीज़ से अपने फाइनेंसेस को लेके बड़ा कंसर्न होता है। तो ये हर बंदा जानना चाहता है कि मैं अगर ये करना चाहता हूँ तो मुझे उस पर क्या अखराजात आ सकते हैं। लेकिन ये चीज़ें समझने के लिए पहले ये समझना ज़रूरी है कि मेडिकल की जो फील्ड है उसमें डॉक्टर्स या हॉस्पिटल कभी भी आपको हतमी तौर पे कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि it's all about human body. तो उसमें ड्यूरिंग द प्रोसीजर क्या तब्दीलियाँ आ सकती हैं या वो ऐसी चीज़ें जो अनएक्सपेक्टेडली हो सकती हैं जिसको डॉक्टर की कैलकुलेशन में कैलकुलेट ना किया गया हो या उसका कोई ख़दशा ही ना हो, तो अगर ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं तो ऑफ कोर्स जो एक्सपेंसेस हैं वो अप डाउन हो जाते हैं। आप लोगों का एक आम मुशाहिदा होगा कि जब भी हॉस्पिटल जाते हैं तो आप डॉक्टर से सबसे पहले यही सवाल करते हैं कि सर मेरे अखराजात क्या आ जाएंगे। और डेफिनेटली कोई माइनर मेडिकल कंडीशंस हों तो उनमें इस बात का जवाब देना बहुत आसान हो जाता है। फ़र्ज़ करें आपको सिर्फ फ़ीवर है, सिंपल फ़ीवर है, तो उसमें ऑफ कोर्स आप डॉक्टर आपसे ओपीडी की फ़ीस लेगा, जो भी उसकी फ़ीस होगी, और आपको कुछ मेडिसिन देगा जो कि आपने बाहर से ले लेनी होती हैं। तो वो आपको बता सकता है कि जी आपका 200, 400, 500 जो भी एक्सपेंस आना है। लेकिन ऐसी कंडीशंस जिनमें वजूहात बहुत एक्सटेंसिव हों, बहुत मुख्तलिफ़ किस्म की वजूहात हो सकती हों। फ़र्ज़ करें आप हॉस्पिटल में कॉल करते हैं और उन्हें बताते हैं कि जी मेरे पेट में दर्द है तो मैं चेक करवाना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ मेरे एक्सपेंसेस के बारे में मुझे बताएं कि इस पर क्या अखराजात आ जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में कोई भी डॉक्टर जो है वो हतमी तौर पे कुछ नहीं कह सकेगा। हाँ, वो आपको अपनी ओपीडी फ़ीस के बारे में ज़रूर बता देगा कि मेरी ओपीडी की ये फ़ीस है, और अगर कुछ बहुत बड़ा कुछ ना निकला तो दवाइयों पे जो अखराजात आएंगे। लेकिन अब इसी सिनेरियो में जब आप उस डॉक्टर के पास आते हैं क्लिनिक में और वो आपको एग्जामिन करता है प्रॉपरली, और फॉर एग्जांपल वो फाइंड आउट करता है कि आपको अपेंडिसाइटिस है, ठीक है, अपेंडिक्स की तकलीफ़ जिसे कहते हैं। अब अगर वो हो जाता है तो डेफिनेटली ऐसी कंडीशन में ये एक मेडिकल इमरजेंसी बनती है जिसको ऑपरेट करके ही करेक्शन की जाती है। तो अब इस कंडीशन में जब वो आपको ये बताए कि आपका ऑपरेट होगा और ऑपरेशन से पहले कुछ लेबॉर्ट्री के टेस्ट भी होंगे और उस पर फ़लाँ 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 एक्सपेंसेस आ जाएंगे, तो क्या आप ऐसी कंडीशन में अपने डॉक्टर के साथ झगड़ा करेंगे कि जी मुझे तो आपने ओपीडी की फ़ीस बताई थी और अब आप मुझे ऑपरेशन की तरफ लेके जा रहे हैं तो आप मुझे लूट रहे हैं?
मेरा ख़्याल है अमूमी तौर पे इस तरह से कोई करता नहीं है, लेकिन कुछ लोग इस तरह की बातें करते भी हैं जो कि बहुत मज़े का खेज़ होती है, क्योंकि फ़ोन पे डॉक्टर ना आपको जानता है ना उसने कभी आपको एग्ज़ामिन किया, तो इसलिए कभी भी फ़ोन पे डॉक्टर आपको कोई हतमी तौर पे कोई बात नहीं कह सकता। लेकिन जब वो एग्ज़ामिन कर लेता है, जब उसको पता लग जाता है कि आपका प्रॉब्लम क्या है, देन डेफिनेटली वो आपको बड़ी क्लियरली ये बात क्लियर कट बता सकता है कि जी ये प्रॉब्लम है आपका और इस पर ये एक्सपेंसेस आ सकते हैं। स्टिल ऐसी कंडीशन में भी आ, उसके जो जो उसके एस्टिमेट होता है वो गलत हो सकता है, वो कुछ और हो सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम वो अप्रॉक्सीमेटली प्लस माइनस में इसी तरह होता है। अब इसी तरह से हम बात करते हैं जिनसी अमराज के हवाले से। देखिए, जिनसी अमराज एक तो हमारे माशरे में एक बहुत बड़ा जो आ, आ, क्या कहेंगे कि फ़ुक़दान है, वो आ, हमारे जो जिनसी नॉलेज है, सेक्स education जिसे कहते हैं, उसका बहुत फ़ुक़दान है। तो उसकी वजह से हमारे माशरे में यही नहीं पता, ख़ासकर मर्द हज़रात को जिनको ये प्रॉब्लम होती है, उन बेचारों को ये भी नहीं पता होता कि असल में mardana kamzori का मतलब क्या है। ये तो mardana kamzori एक ऐसी ग्लोबल सी टर्म है जो मर्दाना जिनसी तमाम अमराज को ही अपने अंदर शामिल कर लेती है। फ़र्ज़ कर लें बेऔलादी का मसला है, लोग उसको भी mardana kamzori कहते हैं। किसी को सख्ती में कमी है, लोग उसे भी mardana kamzori की समझते हैं। किसी को टाइम की कमी हो रही है तो भी mardana kamzori होती है। तो मेजरली जो है मेल sexual disorder जो हैं उनमें ये तीन बहुत बड़ी चीज़ें होती हैं और इन तीनों के लिए उर्दू ज़ुबान में सिर्फ एक ही लफ्ज़ दिया जाता है, वो है mardana kamzori. अब अगर कोई करने कॉल करने वाला मुझसे ये पूछे कि सर मुझे mardana kamzori है और उस पर क्या इलाज आ जाए, क्या क्या अखराजात आ जाएंगे, तो ये बड़ी एक चैलेंजिंग कंडीशन होती है हम जैसे sexologist या sextherapist के लिए कि आपको बता सकेंगे इसकी क्या एक्सपेंसेस आ सकेंगे। क्यों? क्योंकि अगर mardana kamzori जिसे आप कह रहे हैं वो बेऔलादी है तो उस पर कुछ और एक्सपेंसेस होंगे, उसके टेस्ट कुछ और होंगे, आपका treatment कुछ और होगा। लेकिन अगर वो mardana kamzori जो आप कह रहे हैं वो सख्ती में कमी है तो then treatment definitely 180 degrees opposite चला जाएगा। इसी तरह से अगर आपकी टाइमिंग की कमी है तो उसका treatment इन दोनों से अलग होगा, तो उसके टेस्ट अलग होंगे, उसके एक्सपेंसेस अलग हो सकते हैं। तो जब तक कोई भी एक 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 बासलाहियत डॉक्टर जब तक आपका मुआयना ना कर ले, एक प्रॉपर हिस्ट्री ना ले ले, तमाम मालूमात हासिल ना कर ले, उससे पहले उसके लिए ये बताना बहुत मुश्किल हो जाता है कि उस पर एक्सपेंसेस क्या आ सकते हैं। अब ऐसी कंडीशन में अगर कोई अताई हो तो वो तो शायद आपको लगा बता सा बता दे कि हाँ जी ये आपको इतने पैसे दें और आपको फ़लाँ फ़लाँ माजून या तेल वगैरह या इस तरह की जो भी व्हाटएवर वो दे सकते हैं वो देंगे। अब समझने वाली बात ये भी है कि ये तो वो नुस्खे हैं जो सदियों से चले आ रहे हैं, लेकिन समझने वाली बात ये है कि ये तमाम चीज़ें उस वक़्त के लोगों के लिए थी, उस वक़्त के जो है अमराज के लिए, उस वक़्त की कंडीशंस के ज़ेरे को मद्देनज़र रखते हुए ये तमाम चीज़ें बनाई गई थी और उस वक्त डेफिनेटली उनका असर होता था। लेकिन आज के दौर में क्या ये चीज़ें उतनी ही कारामद हैं, ये एक सोचने वाली बात है। मैं इसको बड़ी आसान सी एक मिसाल से वाज़ेह कर देता हूँ कि उस वक़्त के दौर में लोग तो गधा गाड़ियों पे सफ़र करके जाते थे, किसी की शादी होती थी दूसरे गांव या किसी दूसरे सूबे भी जाना होता था, लोग बेचारे पैदल या गधा गाड़ियों पे सफ़र करके जाते थे। आज आप क्यों नहीं जाते हैं? क्योंकि आपके पास सहूलियात मौजूद हैं, आप उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। आप ऐसा तो नहीं कहते हैं कि जी वो मेरे परदादा जो हैं बैलगाड़ी पे अपने बड़े भाई के गांव जाया करते थे, लिहाजा मैं भी बैलगाड़ी पे अपने बड़े भाई के घर जाऊंगा। ऐसा कोई नहीं होता, क्योंकि अब आपके पास फैसिलिटीज़ हैं, साइंस ने तरक्की की है, टेक्नोलॉजी आई है, जिसकी वजह से उस वक़्त वो फैसिलिटीज़ जो नहीं थी आज वो हैं, वो मालूमात जो उस वक़्त आपके पास नहीं थी आज वो हैं, और उसी को मद्देनज़र रख के मुख्तलिफ़ किस्म के डायग्नोस्टिक टेस्ट्स डेवलप हो गए हैं और फिर उनकी बेस पे ट्रीटमेंट्स ईजाद हो गई हैं। तो ये चीज़ें जो हैं ये बहुत समझने की ज़रूरत है। अब यहाँ हमें जो दूसरी बात समझने की ज़रूरत है इसी चीज़ से मुतालिक, वो ये है कि देखें आज के दौर में जैसा मैंने अभी बयान किया कि साइंस तरक्की कर चुकी है। हर डॉक्टर जो है आज के दौर में, एक दौर था आज से 20-25 साल पहले जहाँ पे एक जनरल फिजिशियन ही हर चीज़ का इलाज कर लिया करता था, लेकिन आज के दौर में हर एक छोटे से छोटे मर्ज़ के लिए एक स्पेशलिस्ट है, वो एक स्पेशल कोर्स करता है, अपना टाइम लगाता है, उसको रिसर्च करता है, उसकी उसको तशख़ीस करने में, उसकी ट्रीटमेंट करने में अपना टाइम सर्व करता है। तो आज के दौर में आपको हर मर्ज़ के लिए एक स्पेशलाइज्ड डॉक्टर मिल जाता है, जिसका काम क्या है, सिर्फ उस मर्ज़ से मुताल्लिक मरीज़ों को देखना। हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि शुगर के मरीज़, आज हर दूसरे तीसरे बंदे को Pakistan में शुगर है, तो शुगर के लिए सिर्फ ख़ास शुगर के लिए डायबिटोलॉजिस्ट मौजूद है, वो किसी और किस्म के पेशेंट को नहीं देखते, वो सिर्फ उन मर, मरीज़ों को देखते हैं जिनको शुगर का मर्ज़ लाहक हो। तो अब अगर कोई पेशेंट जो हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि जैसे गुर्दों के डॉक्टर होते हैं, नेफ्रोलॉजिस्ट होते हैं, अब उसके पास जाने वाले तमाम पेशेंट सिर्फ वही होंगे जिनको गुर्दों की तकलीफ़ होगी। अब उसमें गुर्दों की तकलीफ़ के हवाले से बहुत सी मुख्तलिफ़ इकसाम हो सकती हैं, वजूहात हो सकती हैं। ज़ाहिर सी बात है गुर्दे के अमराज को डायग्नोज़ करने के लिए वो डॉक्टर सिर्फ वही टेस्ट करवाएगा जिसको जिसकी वजह से वो उस गुर्दे के मर्ज़ को डायग्नोज़ कर सके। हम सपोज़ कर लेते हैं कि वो आर लेबॉर्ट्री से अगर उसने टेस्ट कराने हैं तो वो आर एफ टीज़ करवा लेगा, वो जी एफ़ आर करवा लेगा, पेशाब के कुछ टेस्ट करवा लेगा, अगर पथरी का केस है तो आपका एक्सरे या अल्ट्रासाउंड करवा लेगा। अब जाहिर सी बात है गुर्दे के डॉक्टर के पास तमाम वो मरीज़ जा रहे हैं जिनको यही अमराज हैं, किसी को पथरी है, किसी का गुर्दा फेल है, किसी को डायलिसिस की ज़रूरत है, तो जाहिर सी बात है वो इन्हीं से रिलेटेड टेस्ट करवाएगा। लेकिन अगर आप उस डॉक्टर से ये सवाल करें जी आप तो कोई कोई भी मरीज़ आपके पास आता है और आप सिर्फ यही टेस्ट क्यों करवाते हैं, आप कोई और टेस्ट टेस्ट क्यों नहीं करवाते, तो ये बड़ी मज़े का खेज़ बात हो जाती है।
ये सब कुछ मैंने आपसे इसलिए बयान किया कि अक्सर औकात ये चीज़ें हमें भी देखने में आती हैं कि लोग कहते हैं कि जी आप तो कुछ ख़ास किस्म के तीन चार टेस्ट हैं, आपने, आप तो वही करवाते हैं, जो मरीज़ आपके पास जाता है आप वही टेस्ट करवाते हैं। तो मैं सिर्फ ये एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ कि मैं हूँ एक sextherapist. मर्दाना जिनसी अमराज जो हैं उन उनसे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो मैं उनको डायग्नोज़ करता हूँ और उनकी Treatment करता हूँ। अब आपके लिए समझने वाली बात जो है वो ये है कि जो मर्द का sexualsystem होता है, बेसिकली आपकी बॉडी के चार सिस्टम मिल के एक साइकिल कंप्लीट करते हैं तो आपको सेक्सुअल रिस्पॉन्स मिलता है। अब अगर इन चारों सिस्टम्स में से कोई एक सिस्टम्स भी सिस्टम भी कमज़ोर पड़ जाएगा तो वो साइकिल कंप्लीट नहीं होगा, आपको सेक्सुअल रिस्पॉन्स उस तरह से नहीं मिलने वाला। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि वो चार सिस्टम कौन से हैं और उनके टेस्ट्स कौन से हैं, इस पे हम एक अलग से वीडियो कर लेंगे। लेकिन इस वक्त मैं मोटी मोटी बात आपको सिर्फ ये बताता हूँ कि वो चार सिस्टम जो हैं जिसमें std होता है, एनपीटी टेस्ट है, पीडीएस करवा लेते हैं, लेबोरेटरिकल टेस्ट होते हैं, ये चार डिफरेंट किस्म की मोडालिटीज़ हैं जिनको हम यूज़ करके मर्दाना जिनसी अमराज को डायग्नोज करते हैं। लेकिन ये ज़रूरी भी नहीं है कि हर आने वाले मरीज़ को ये चारों सिस्टम ही जो है वो टेस्ट करने पड़ेंगे। जैसा कि अगर किसी को बेऔलादी का मसला है तो उसके लिए हमें सिर्फ लेबॉर्ट्री के टेस्ट ही दरकार होते हैं, उसके लिए std, एनपीटी या पीडीएस की तरफ हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से वो हज़रात जिनको टाइमिंग का इशू होता है उनके लिए हमें std और लेबॉर्ट्री के कुछ टेस्ट की ज़रूरत होती है, उनके लिए हमें बाकी टेस्ट एनपीटी या पीडीएस करवाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो हज़रात जिनको सख्ती में प्रॉब्लम हो, सख्ती आ नहीं रही या आके चली जाती है, उनके लिए हमें फिर ये चारों ही चीज़ें करवानी पड़ती हैं। वो अपनी अपनी इंडिकेशंस होती हैं, डॉक्टर जब हिस्ट्री लेता है उसी लिहाज से जो कुछ आप मुझे बताते हैं मैं उसी को मद्देनज़र रखते हुए डिसाइड करता हूँ कि मुझे आपके कौन-कौन से टेस्ट करवाने लाज़मी हैं। लेकिन अगर आप मुझे इस तरह से क्वेश्चन करें कि सर आप हर आने वाले बंदे को यही इन्हीं चार टेस्ट में से क्यों टेस्ट करवाते हैं, तो जैसा मैंने पहले एक्सप्लेन किया कि मेरे पास आने वाले मरीज़ भी तो वही होते हैं जिनको सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होता है, और सेक्सुअल प्रॉब्लम को डायग्नोज करने के लिए पूरी दुनिया में किए जाने वाले जो टेस्ट्स हैं वो यही चार सिस्टम्स को लेकर ही टेस्ट किया जाता है और इसी की बुनियाद पे उसका इलाज किया जाता है। तो जनाब एक अच्छे मुआलिज का काम यही होता है कि वो आपका इलाज करने से पहले आपको अच्छी तरह से पहले तशख़ीस कर ले, डायग्नोज़ कर ले। और डायग्नोज़ करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है आज के दौर में जो इतनी फैसिलिटीज़ हमारे पास मौजूद हैं वो इसीलिए मौजूद हैं कि हम कोई मिस्टेक ना कर सकें या किसी भी मिस्टेक के चांस को कम से कम किया जाए। तो इंसान इंसान है, उसका अंदाज़ा जो है वो गलत हो सकता है, लेकिन जो टेस्ट्स होते हैं वो एक्चुअल फिगर एंड फैक्ट्स आपके सामने रखते हैं जिसकी बुनियाद पे डॉक्टर डायग्नोज करता है चीज़ों को। तो अच्छा मुआलिज हमेशा इलाज से पहले आपको अच्छी तरह डायग्नोज करेगा, आपको बताएगा कि आपका प्रॉब्लम क्या है, इसको कैसे हल करना है। जब आपको पता ही नहीं है कि आपका प्रॉब्लम क्या है, आप उसका सोल्यूशन कैसे करेंगे।
अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम आपको जो है वो तजुर्बे का जानवर बना के वो आप आपको मुख्तलिफ़ ट्रीटमेंट्स जो हैं वो ट्राई करवाएं, जैसा कि अफसोस के साथ हमारे इस वक्त माशरे में बहुत बड़े पैमाने पर ये होता है कि डॉक्टर्स के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपको मुकम्मल तौर पे इन्वेस्टिगेट करें, डायग्नोज़ करें और उसके बाद Treatment करें। आप इस बात के शाहिद हैं कि जब भी आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं आपके पास शायद बमुश्किल दो से तीन मिनट होते हैं जिसमें वो दोबारा बेल बजा देते हैं और दूसरा पेशेंट अंदर होता है। इसी दौरान में उसने आपकी बातें यहाँ से सुननी होती हैं और यहाँ से आपकी दवाई लिखनी होती है। आपके पास सिर्फ दो से तीन मिनट होते हैं, ख्वाह उसकी फ़ीस जो है वो पाँच हज़ार ही हुआ क्यों ना हुआ करे। इतना टाइम नहीं है, कोई इतना टाइम देता भी नहीं है। ये वो ये वो सिस्टम है, ये वो प्रैक्टिस है जिसमें आप जो है वो तजुर्बे के जानवर बने होते हैं कि अच्छा बेटा ये खा लो, अगर कुछ ठीक ना हुआ तो फिर अगले हफ्ते आ जाना, मैं दवाई चेंज कर दूंगा। ये आप पर तजुर्बे हो रहे होते हैं कि चलो ये खा लो शायद ये तुक्का लग जाए, ये खा लो शायद ये तुक्का लग जाए, और आप बखुशी ये करने के लिए राज़ी होते हैं। आप ये नहीं सोच रहे होते कि ऐसे तजुर्बों से आपके जिगर पे, आपके गुर्दों पे, आपके दिल पे, आपके दिमाग पे, आपके जिस्म पे क्या मुज़र असरात पड़ रहे हैं। तो जब भी किसी भी सिस्टम के लिए, किसी भी मर्ज़ के लिए इलाज करवाने जाएं, पहले जानें तो सही कि आपका मसला क्या है, फिर उसके बाद इलाज शुरू करें। और ऐसा ऐस, ऐसी Treatment जो है वो कोई हकीम या कोई और डॉक्टर तो दे तो दे, लेकिन Men's Care Clinic कभी भी बिना डायग्नोज़ किए अपने किसी भी पेशेंट को कोई Treatment ऑफ़र ही नहीं करता। हम भी इंसान हैं, हो सकता है कभी कोई ऐसा केस भी आ जाता है जो जो हमारी समझ से बालातर हो। इंसान अभी भी लर्निंग के प्रोसेस में है, ठीक है, इंसान अभी भी अक्ल व शऊर की उस मिराज पर नहीं पहुंचा है जहां उसको हर हर चीज़ का पता है। तो हम भी वक्त के साथ सीखते हैं, हर डॉक्टर वक्त के साथ साथ सीखता है। कोई केसेस ऐसे होते हैं जो हमारी समझ में नहीं आते, ऐसे केसेस को हम किसी दूसरी जगह और ऐसे स्पेशलिस्ट के पास रेफ़र कर सकते हैं जो आपके प्रॉब्लम को समझे। लेकिन अगर समझ ही नहीं आई तो फिर तुक्कों पर Treatment करना जो है ये बहुत ही नुकसानदेह होता है मरीज़ की सेहत के लिए भी और डॉक्टर की अपनी प्रैक्टिस के लिए भी। तो best of luck to all of you. I hope कि मेरी इस वीडियो में आपको आपकी वो जो खलिश थी वो दूर हो गई हो कि आखिर mardana kamzori, जिसमें आप मैं बता चुका हूँ, मोटी मोटी तो मैं तीन चीज़ें बता चुका हूँ, उसके अलावा भी बहुत सी चीज़ों को जैसे कतरों के आ जाने को, उसको भी mardana kamzori कहते हैं, रात को एहतलाम हो जाता है उसको भी mardana kamzori कहते हैं, आपकी इवन कमर में दर्द होता है आप उसे भी mardana kamzori से रिलेट कर देते हैं। तो जब भी किसी भी चीज़ के लिए जाएं, डायग्नोज़ करें और डायग्नोज़ करने के लिए डॉक्टर का पूरा साथ दीजिए, तब आपका एक मौसर इलाज हो पाएगा। बहुत शुक्रिया। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। Thank you.